आई एम S.K.M.S.R.A. and I welcome you to the sharp career. प्रसाद, भगवान का प्रसाद, इसकी अंगरेजी आपने कभी नहीं सुनी होगी, लेकिन आज सुन लें. प्रसाद, भगवान का प्रसाद, देवी देवताओं का प्रसाद, अबलेशन, आफ्रिंग, टो अंगरेजी होती है इसकी, ये नाव है, अबलेशन भी आफ्रिंग भी, अबलेशन आफ्रिंग, देखें, इसका सेंडेंज, चारीज किलो मिठाई का प्रसाद, मंदिर वे ऐसी प्रसाद चटें, 20 किलो, 10 किलो, 50 किलो, 100 किलो भी चटता है, अबलेशन, ओफ 40 किलो, 20 किलो, 30 किलो, 50 किलो, ओफ स्वीट्स, अरथाद, 40 किलो मिठाई का प्रसाद, प्रसाद चटाना ये एक वर्ब है, ओफर, टू ओफर, एन ओबलेशन, मैं रोजाना भगवान को प्रसाद चटाता हूँ, आई ओफर, ओफर शब्द का प्रियों होता है, ओफर एन ओबलेशन, प्रसाद चटाना, आई ओफर एन ओबलेशन तू गॉड डेवी, अब समझें, गॉड यानि जी कैपिटल लेटर से केवल भगवान के लिए होता है, यानि एक इश्वर के लिए, गॉड एक इश्वर, और यदि देवी देवता हैं, तो जी कैपिटल लेटर से नहीं बनता है, देखें, यह मैंने नीचे लिखा भी है, डीटी, डीटीज, गॉड, गॉड़ेश, अर्थात, देवी, वो देवता और देवी, गॉड़ेश माने देवी, गॉड माने देवता, लेकिन इनका जी, स्मॉल लेटर से बनेगा, डीटी, डीटीज, देवी, या देवता, तो यह क्या है, डीटीज, डीटीज, प्लूरल है, बहुत सारे देवता, यानि दोनों के लिए आएगा, मेल, फीमेल, देवी, देवता, डीटीज, दोनों के लिए होगा, और ये है सिमिलर डीटी और डीटी प्लूरल है राम इस डीटी फार हिंदूर राम भगवान राम देवता है हिंदूों के लिए भगवान कृषिन देवता है बहुत बहुत है प्रसाद चढ़ाने वाले की अंग्रेजी सुन लीजिए अब देखें प्रसाद चढ़ाने की मैंने आपको बताई दी थी मैं रोजाना भगवान का प्रसाद चढ़ाता हूं इसकी बता दी थी मैंने आई ओफर एन अबलेशन तो गॉड डेरी वे हर मंगलवार को प्रसाद चढ़ाने जाती है शी गोड़ तो ओफर एन अबलेशन ओन टूजडेज ओन टूजडेज यानि हर मंगलवार को यदि आपको स्वंबार कहना है ओन मंडेज और कोई दिन कहना है तो इस लगा दीजिए उसमें डी की ये मैं पहले ही आपको बता चुका हूं वे हर मंगलवार को प्रसाद चढ़ाने जाती है या चाता है ये किसी का नाम लिखना है भूलिद दीजिए कैसी लगिये मेरी वीडियो लाइक करें शेयर करें शब्सक्राइब करें गडब्लेश